ओके दोस्तों, welcome my YouTube channel again. मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज मैं आप लोग को बता रहा हूँ दोस्तों, मेरे जितने भी मित्र हैं, दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं और सब्सक्राइबर्स हैं, सबका एक ही क्वेश्चन है दोस्तों सोलर पैनल से रिलेटेड कि कितने एच की बैटरी लें, कितने वॉट का पैनल लें, आ, क्या सही है, इसके बारे में कितने एम्पियर का सोलर चार्ज कंट्रोल है दोस्तों। तो मैं आप लोगों को दोस्तों आज इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा पैसों के बारे में, मीन्स कॉस्ट के बारे में या मनी के बारे में, कौन सी चीज़ कितने की आती है, ये अगर मैं आप लोग को एक्यूरेट नहीं बता सकता दोस्तों। अलग-अलग एरिया में, अलग-अलग रीजन में, अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग रेट से आप लोग को मिलेगा दोस्तों। तो मैं आप लोग को केवल और केवल कैलकुलेशन इस वीडियो में बता दूंगा। अगर आप डिमांड करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को आ, पैसे, कॉस्ट, मनी ये सब भी बताने की कोशिश करूँगा दोस्तों। फ़िलहाल इस वीडियो में देखिए जानते हैं जो कैलकुलेशन के लिए हमने लिया है लोड, वो 500 वॉट्स का लोड लिया है दोस्तों। लोड हम लेके चल रहे हैं और डीसी लोड मान लीजिए, डीसी लोड ले लीजिए आप, एसी लोड ले लीजिए, तभी मैंने इसको वॉट में लिया है दोस्तों। 500 वॉट्स का लोड मैंने यहाँ पर लिया है दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अभी मैं आप लोग को समझाने की ये कोशिश करता हूँ दोस्तों कि ये लोड हमें दो कंडीशन पर मैंने ये बनाई है दोस्तों। पहली कंडीशन हमारी ये है कि हम लोड को आ, पूरी रात यूज़ कर रहे हैं, केवल रात को ही लोड यूज़ कर रहे हैं, सिक्स पी एम से सिक्स ए एम मीन्स बारह घंटे यूज़ करेंगे, रात के छः बजे से सुबह के छः बजे तक, ठीक है। उसकी कैलकुलेशन अलग है, कितने पैनल लगे, कितने वॉट का पैनल लगेगा और कितने पैनल लगेंगे दोस्तों, ठीक है, बैटरी कितनी लगेंगी। और वही जब हमें यूज़ लोड को यूज़ करना है, दिन रात लोड को यूज़ करना है 500 वॉट के, तो क्या कैलकुलेशन है दोस्तों, दो भागों में करा है दोस्तों। आइए जानते हैं। देखिए सबसे पहले शुरुआत में यहाँ से करता हूँ दोस्तों। लोड हमने 50 वॉट का यहाँ पर ले रखा है दोस्तों, ठीक है। बैटरी हमारी जनरली ये 12 वोल्ट सिस्टम बनाया है, ठीक है। अगर हम 1000 वॉट पे आते हैं तब हमें 24 वोल्ट पे शिफ्ट होना पड़ेगा, या 1000 वॉट से ऊपर जाते हैं तब हमें 24 वोल्ट की बैटरी सिस्टम पर जाना पड़ेगा। फिलहाल हम 500 वॉट 500 वॉट्स पर आ रहे हैं, तो बैटरी सिस्टम 12 वोल्ट्स की यूज़ होगी दोस्तों, ठीक है। अभी मैं आप लोग से बात करता हूँ। देखिए हमें बैटरी बैकअप चाहिए कि हमें 12 घंटे तक हमारा लोड मिले दोस्तों। तो ये बेसिकली दोस्तों फॉर्मूला होता है कि बैटरी बैकअप हमारा जो टाइम होता है वो अगर हम बैटरी के एज को डिवाइड कर दें कितने एम्पियर से हम लोड को यूज़ कर रहे हैं, तो हमें यहाँ पर दोस्तों मिल जाएगा कि हमें कितने एच की बैटरी यूज़ करनी है दोस्तों। तो ठीक है, तो अभी हम देखते हैं दोस्तों लोड के एम्पियर्स निकालने हैं हमें। तो लोड के एम्पियर्स के लिए हम देखेंगे कि कितने वॉट का लोड है। तो लोड यहाँ पर दोस्तों हम देख सकते हैं 500 वॉट का लोड यहाँ पर हम लोड लोड यूज़ कर रहे हैं और 12 वोल्ट्स की बैटरी है। जब हम वॉट्स को वोल्ट से डिवाइड करते हैं हमें एम्पियर्स मिलते हैं दोस्तों। इसका मतलब हम forty one point double six, forty one point six six ampere के करंट से हमारा लोड चल रहा होगा दोस्तों। तो अब यहाँ पर हमें लोड एम्पियर्स मिल गए। अब हम इस फॉर्मूले पर आते हैं दोस्तों, तो हम देख सकते हैं कि हमें बैकअप टाइम चाहिए बारह घंटे का, ट्वेल्व आवर्स का, तो हमने वो वैल्यू यहाँ पर रख दी। हमें बैटरी के एज कैलकुलेट करने हैं तो वो हमें अभी नहीं पता, उसको ऐसे ही रखते हैं और एम्पियर्स हमने यहाँ पर forty one point double six लिख दिए दोस्तों। अब हम इसको सॉल्व करेंगे और इसको सॉल्व करने का मतलब है कि हमें बैटरी ए एच मिल गई दोस्तों, कि यहाँ पे हमें इसको कैलकुलेशन सॉल्व करेंगे तो 500 ए एच मीन्स 500 ए एच की हमें बैटरी कैपेसिटी चाहिए, तभी हमें पूरी रात का लोड मिलेगा। 12 घंटे हम 500 वाट को चला पाएंगे दोस्तों। तो 500 ए एच की बैटरी से हम 500 वाट को 12 घंटे तक चला सकते हैं दोस्तों, अगर यहाँ पर बहुत ज़्यादा लॉस कहीं पर नहीं हो रहा है तो ठीक है। अभी बेसिकली इतना कुछ आप लोग की समझ में आ गया है। अभी हम नीचे आते हैं दोस्तों। देखिए अब बैटरी वाला मैं आप लोग को एक फैक्टर बता देता हूँ। अगर देखिए हमें 500 ए एच की बैटरी कैपेसिटी तैयार करनी है तो हम 100 ए एच की पाँच बैटरी यूज़ कर सकते हैं, तब हम 500 ए एच तक पहुंच जाएंगे दोस्तों कैपेसिटी। या फिर हम 160 ए एच की तीन बैटरी यूज़ कर सकते हैं तो लगभग से 500 एच फोर एट्टी एच हमें मिल जाएगा दोस्तों। ये दो बैटरी की दो कंडीशन हो गई, ठीक है। अब हम आते हैं दोस्तों, अब हमें कि बैकअप हमें जो है केवल और केवल रात में 12 घंटे यूज़ करना है। तो उसके लिए देखो दोस्तों क्या है, बैटरी बैकअप हमें 12 घंटे चाहिए, बैटरी की कैपेसिटी 500 ए एच हमें हमने ऊपर कैलकुलेट कर ली दोस्तों। बैटरी के लोड एम्पियर्स हमें पता है forty one point double six amperes है दोस्तों। अब हम सोलर पैनल हमें कितने चाहिए होंगे कि हमारी बैटरी फुल चार्ज हो जाए दिन में और रात को हमें 12 घंटे का बैक बैकअप दे दोस्तों। तो हम देखिए चार्जिंग टाइम अब हमें चेंज करना पड़ेगा दोस्तों कि अब हमें जो चार्जिंग जो सूरज निकलता है, जो सन निकलता है और उससे जो हमें कि सोलर पैनल से आउटपुट मिलते हैं करंट, वो सेवन ए एम मीन्स सुबह सात बजे से और शाम के पाँच बजे तक ही लगभग से लगभग हमें यही हमें मिलती है दोस्तों पावर सन से जो हमें मिलती है एनर्जी। तो हम इसके हिसाब से हमने ये हमारे हो जाते हैं दस घंटे मीन्स टेन आवर्स दोस्तों। तो हम अगेन यही वाला फॉर्मूला जैसे कि आप देख सकते हैं, बैकअप टाइम बराबर battery A H divide by load amperes को यहाँ पर जब हम लगाएंगे दोस्तों तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि 10 घंटे का बैटरी बैकअप, 10 घंटे में हमें बैटरी को चार्ज करना है। 500 यहाँ पर आप देख सकते हैं 500 एच बैटरी की कैपेसिटी है, 500 एम्पियर्स हम यहाँ से निकालेंगे, मीन्स हमें सोलर पैनल से कितने एम्पियर्स मिले दोस्तों, या हम कितने एम्पियर से चार्ज करें कि 10 घंटे में हमारी 500 एच चार्ज हो जाए। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि एम्पियर्स हमारे 50 एम्पियर्स आ गए। मीन्स हमें अगर हम 50 एम्पियर्स से चार्ज करें 500 एच की बैटरी को तो हम 10 घंटे में उसको फुल चार्ज कर लेंगे। अब पाँच पचास एम्पियर्स करंट के लिए हम वॉट की कैलकुलेट कर, करेंगे पैनल के लिए, तो हम बेसिकली जो है वी ओ सी इक्कीस वोल्ट के सोलर पैनल मीन्स बारह वोल्ट के जो सोलर पैनल होते हैं वो हमें उन्नीस वोल्टेज देते हैं और एम्पियर्स हम ऊपर निकाल चुके हैं पचास। तो अगर हम उन्नीस सौ पचास को कैलकुलेट करें तो नाइन फिफ्टी वॉट्स हमें आता है रिजल्ट। इसका मतलब कि अगर हम नौ सौ पचास वॉट्स 950 वाट्स को राउंड ऑफ करके हम हज़ार इसलिए लिख रहे हैं कि अगर यहाँ पर कुछ लॉसेस को हम ऐड कर दें तो वो 50 वाट में हमारे बैलेंस हो जाएंगे दोस्तों। तो हमने यहाँ पर हज़ार वाट इसको लिख दिया 950 को। तो इसका मतलब है कि अब हमें हज़ार वाट के पैनल चाहिए जिससे कि हम पाँच सौ फाइव हंड्रेड ए एच की बैटरी बैंक को चार्ज कर सकते हैं 10 घंटे में, और जो कि हमें पूरी रात 12 घंटे का बैकअप टाइम देगा 500 वाट्स के साथ दोस्तों। तो I hope कि आप समझ पा रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो इसके लिए, इसके लिए आपका क्या, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों मैं आप लोग को बताता हूँ कि अगर आप लोग लोड को दिन रात मीन्स लगातार लोड को आप चलाना चाहते हैं, आप नहीं रोकना चाहते लोड को, आपको दिन में भी यूज़ करना है, रात को भी दोस्तों लोड को यूज़ करना है आप, तो ऐसे में या तो मैं आप लोग को बहुत सीधी सरल कैलकुलेशन बताऊं, आपको इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्टली डबल कर दीजिए सोलर पैनल के वॉट को दोस्तों। अगर आप यूज़, जैसे कि हमने इसके लिए कैलकुलेशन करी थी कि अगर हज़ार वाट आए थे तो आप दोस्तों आंखें बंद करके 2000 वाट का सिस्टम बना लीजिए जो कि आपका दिन रात दोनों काम करेगा। अगर फिर भी आप थोड़ी बहुत कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो मैं आप लोग को दोस्तों वो भी समझा देता हूँ। देखिए दिन रात के लिए हमें क्या करना है, जो ट्वेंटी फोर बाई सेवन हमारी 500 वाट के हिसाब से बैटरी से हमारे forty one point double six amperes consume हो रहे थे दोस्तों। अगर हम इस एम्पियर्स को और हम दिन में रन कराना चाहते हैं तो ये एम्पियर्स हमें सोलर पैनल से चाहिए, और सोलर पैनल हमारे 19 वोल्ट की आउटपुट वोल्टेज देते हैं दोस्तों। तो हम अगर हम एम्पियर से वोल्टेज को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कुछ वाट्स मिलेंगे। इसका मतलब कि अगर हम जैसे कि आप देख सकते हैं 800 वाट्स, 800 वाट्स के पैनल से हम दोस्तों 500 वाट का लोड चला सकते हैं पूरे दिन, ठीक है। लेकिन इस केस में बैटरी चार्ज नहीं होगी, तो हमें क्या करना होगा दोस्तों, इस हज़ार वाट के पैनल को जो कि हमारे बैटरी को चार्जिंग के लिए इस्तेमाल हो रहे थे, मीन्स हज़ार वाट दोस्तों, और इसमें अगर हम ऐड करा दें ये दोस्तों जिससे हम दिन का लोड चला रहे थे 800 वाट दोस्तों, तो हम यहाँ देख सकते हैं कि 1800 वाट्स, वही लगभग 2000 वाट हो गए। मैंने आप लोगों को बताया था कि डबल कर दीजिए लगभग, तो लगभग हमें 1800 वाट के यहाँ पर आप पैनल लगाने हैं दोस्तों, ठीक है। तो आप समझ पा रहे हैं, मीन्स अगर आपको दिन रात लोड यूज़ करना, आप डबल कर दीजिए उस लोड को जो कि आप नाइट में यूज़ कर रहे हैं दोस्तों, पैनल के वाट आपके निकल जाएंगे। अब दोस्तों मैं आप लोग को एक बहुत काम की चीज़ बताना चाहूँगा।
ये देखिए देखिए हम समझते हैं और मैं आप लोग को समझाने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों हम यहाँ देख सकते हैं जब हमें रात में लोड यूज़ करना है तो हज़ार वाट के हमें पैनल चाहिए थे और ट्वेंटी फोर बाई सेवन के लिए मीन्स जब लोड हमें दिन रात यूज़ करना है तो हमें आठ सौ वाट के पैनल्स में और ऐड कराने थे। तो दोस्तों अगर अभी आप देख सकते हैं कि कितने वाट के पैनल से कितने नंबर ऑफ़ पैनल की मल्टीप्लाई करें जो हमें एक्यूरेट what मिले। तो आप देख सकते हैं कि इस वाट तक पहुँचने के लिए मीन्स हज़ार वाट तक पहुँचने के लिए आप या तो सौ वाट के दस पैनल लगा सकते हैं, या फिर आप डेढ़ सौ वाट के सात पैनल लगा सकते हैं, या फिर आप एक सौ अस्सी वाट के पाँच पैनल लगा सकते हैं, या फिर आप दो सौ वाट के पाँच पैनल लगा सकते हैं। यहाँ दोस्तों वेरिएशन हमें मिल रहा है हंड्रेड वाट्स का। तो आप देख सकते हैं कि इन सब में से कौन कौन सा आपको सूटेबल लग रहा है, कौन सा पैनल आप लोग को सही पड़ रहा है, उस हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, ठीक इसी प्रकार से ट्वेंटी फोर बाई सेवन वाले केस में हम देख सकते हैं कि या तो हम या तो हम सौ वाट के आठ पैनल यूज़ कर सकते हैं आठ सौ वाट के लिए, या फिर डेढ़ सौ वाट के छः पैनल यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, या फिर एक सौ अस्सी वाट के चार पैनल यूज़ कर सकते हैं, या फिर हम दो सौ वाट के चार पैनल यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे भी आप वेरिएशन देख सकते हैं कि अस्सी वाट का वेरिएशन यहाँ पर दोस्तों आ रहा है। अभी नीचे आते हैं और मैं आप लोगों को समझा दूँ। अब इतना कुछ के लिए आप देख रहे हैं कि पूरी कैलकुलेशन में जो हमारे एम्पियर थे वो आप देख सकते हैं कि forty one point double six से और वेरी होके ऑलमोस्ट फिफ्टी एम्पियर्स तक गए हैं दोस्तों। इसका मतलब जो अब हमें सोलर चार्ज कंट्रोलर यूज़ करना है वो मैक्सिमम पचास या, या बावन या तिरपन, फिफ्टी थ्री मीन्स, तो ये इससे ज़्यादा नहीं जाएगा और इसके नीचे तब जाएगा जब हमारी बहुत ज़्यादा क्लाउड वेदर, क्लाउडी वेदर हो जाएगा दोस्तों, बादलों से घिर जाएगा मौसम। ठीक है, तो वहाँ पर नहीं आते हैं तो हम हमें जो सोलर चार्ज कंट्रोलर यूज़ करना है दोस्तों वो हम पचास एम्पियर का यूज़ कर सकते हैं, पचास एम्पियर का सोलर चार्ज कंट्रोलर आता है, या फिर हम हंड्रेड एम्पियर का सोलर चार्ज कंट्रोलर यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। दोनों ही केस में हमें और या हमेशा ध्यान रखें जब भी हम ज़्यादा एम्पियर के लिए काम कर रहे हैं, सोलर सिस्टम पर ज़्यादा एम्पियर की जो हम यूज़ कर रहे हैं, सिस्टम बना रहे हैं ज़्यादा, तब हमें P W M means pulse width modulation वाला कंट्रोलर हमें नहीं यूज़ करना है दोस्तों। ठीक है, हमें उस समय यूज़ करना है maximum power point transfer M P P T controller use करना है दोस्तों। ठीक है, तो M P P T controller best है, ए वन है, सुपीरियर है compare to P W P W M दोस्तों। तो पी डब्ल्यू एम कंट्रोलर आप ज़्यादा से ज़्यादा सौ वाट तक यूज़ कर लीजिए दोस्तों, सौ वाट तक हम पी डब्ल्यू एम कंट्रोलर को यूज़ करेंगे तो हमें इतना हमें लॉस नहीं महसूस होगा, नहीं हमें फेस करना पड़ेगा। और 100 वाट से ज़्यादा का अगर हम लोड यूज़ कर रहे हैं 200 वाट का 300 वाट का 500 वाट का, हज़ार वाट का या उससे ज़्यादा तो हम दोस्तों हमें M P P T maximum power point transfer controller ही यूज़ करना चाहिए दोस्तों। तो I hope कि आप इस वीडियो से बहुत कुछ समझे हो दोस्तों। मेरी इस वीडियो तक पहुंचने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।